स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का हमारा टॉपिक class 10th के लिए चैप्टर नंबर 11 Construction. देखो ये वाला चैप्टर बहुत स्कोरिंग है, एक क्वेश्चन Construction के ऊपर आना ही आना है और Construction इतनी मुश्किल भी नहीं है। एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे, मेरे साथ साथ प्रैक्टिस करना। इसमें आपको बस यही करना है, जैसे जैसे मैं वीडियो देखना शुरू करोगे, वीडियो के साथ साथ ही कॉपी, पेन, पेंसिल, अपना ड्राइंग बॉक्स, ज्योमेट्री बॉक्स सब कुछ एक साथ ले लेना। जैसे जैसे मैं करता जाऊं वैसे वैसे ही आपको साथ साथ कॉपी पे करना है, अपने आप आपको Construction करनी आ जाएगी। लेकिन आप सोचोगे पहले मैं वीडियो देख लूं उसके बाद बनाऊंगा, तब आपसे नहीं बनेगा। एक बार मेरे साथ साथ बनाओ, फिर बिना देखे बना लो, तो आपको Construction आसानी से आ जाएंगी। देखो सबसे पहला टॉपिक है इसमें dividing a line segment in ratio. Ratio कौन सा? गिवन, जो भी रेशियो में गिवन रेशियो होगा, ठीक है। जैसे कोई भी एक लाइन सेगमेंट है, उसकी लेंथ कितनी भी हो सकती है, उसको मान लो फोर रेशियो थ्री में हमें डिवाइड करना है। कोई भी लाइन सेगमेंट है, लाइन सेगमेंट ए बी ले ली, इसको हमने, अ, सेवन सेंटीमीटर ले लिया। और अगर लाइन सेगमेंट की लेंथ नहीं दे रखी है तो तुम अपनी मर्जी से ले सकते हो। क्या आएगा question? Divide a line segment in four ratio three. तो सबसे पहले क्या करेंगे, सेवन सेंटीमीटर है तो ए और बी हमने सेवन सेंटीमीटर ले लिया, या अगर उसकी लेंथ नहीं दे रखी है तो अपनी मर्जी से हम ले सकते हैं। तो मेरे साथ साथ आप ये लाइन खींचो। अब एक एक्यूट एंगल ऊपर बनाना है और उतना ही एक्यूट एंगल हमें नीचे बनाना है, दोनों पे बराबर। तो सबसे पहले आसान एक्यूट एंगल कौन सा होता है, प्रकार में पेंसिल लगाओ, ये आर्क लगाई, फिर ये आर्क लगाई, कितना होता है सिक्सटी इधर, और ऐसे ही नीचे की साइड यहाँ पे उतनी ही आर्क खुली रहने देनी है, ये और ये, ये भी सिक्सटी, ठीक है, हो गया इतना। रेशियो क्या दे रखा है फोर रेशियो थ्री। इन रेशियो को ऐड कर लो सेवन, तो हमें इसके सेवन पार्ट करने हैं। अब ये भी प्रकार ओपन कर लो थोड़ी सी, उससे हो जाएगा। यहाँ पर प्रकार की नोक रखी पहला, फिर प्रकार की नोक यहाँ रखी दूसरा, अभी पर अब यहाँ रखी, यानी जब अगला पॉइंट आता जा रहा है उस पर प्रकार की नोक रखते जाएंगे। एक दो तीन, फिर चार यहाँ से, फिर पाँच, फिर छः और फिर सात। तो इसको नाम दे दो A one, A two, A three, A four, ठीक है, ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन। सेवन ही करने थे हमें, उतना ही जितना यहाँ खुला हुआ है। अब ये नहीं कि कभी कम ज़्यादा कर लो, उतने से यहाँ पर एक दो, पहले यहाँ से लगाई, फिर दोबारा यहाँ से लगाओगे, फिर दोबारा यहाँ से लगाओगे, तीन चार पाँच छः और सात। ये B seven, B six, B five, B four, B three, B two and B one. जो बी की तरफ से आ रहे हैं उनको हमने बी से मान लिए, जो ए की तरफ से आ रहे थे हमने उनको ए से मान लिया, ठीक है। अब ये जो लास्ट वाले हैं, ठीक है, इनको अगर मिलाना चाहते हो मिला लो, नहीं मिलाना चाहते हैं मत मिलाओ। डॉटेड लाइन से मिला लेते हैं लास्ट लास्ट वालों को, ये मिला दिया हमने। अब देखो पहला क्या है, फोर, फोर रेशियो थ्री, तो पहले यहाँ, यहाँ से भी फोर और ऐसे फोर, देखो यहाँ से फोर लिया तो इधर नीचे से ही हम फोर लेंगे, ठीक है। या सबसे बड़ी बात है फोर रेशियो थ्री है, यहाँ से फोर ले लो और यहाँ से थ्री ले लो, ऐसा भी सही है हमारे पास, फोर रेशियो थ्री है ना, तो इधर फोर वाला पॉइंट ये पॉइंट आ गया और इधर थ्री वाला पॉइंट ये पॉइंट आ गया, ठीक है। बेशक से मत मिलाओ इन्हें, इनकी भी चलो कोई जरूरत नहीं पड़ेगी फिर आपको, ठीक है। यहाँ से फोर्थ पॉइंट और यहाँ से थर्ड पॉइंट, इनको आपस में एक फुट्टे से मिला दो, तो जहाँ भी ये इस लाइन को कट करेगा ये फोर रेशियो थ्री में डिवाइड हो जाएगा। यानी कि अगर ये इसकी लेंथ फोर है तो इसकी लेंथ थ्री आएगी, इसकी एट है तो इसकी सिक्स आ जाएगी। तो इस टाइप से हम किसी भी उस, किसी भी लाइन सेगमेंट को हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक तो हमारा ये Construction हो गया, वो ये क्या Construction थी, किसी भी लाइन सेगमेंट को किसी भी रेशियो में डिवाइड करना। अब और 11.1 में क्या दे रखा है कि एक ट्रायंगल दे रखा होगा और उसे उसके सिमिलर एक और ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है गिवन रेशियो के अकॉर्डिंग, ठीक है। जैसे कोई भी गिवन ट्रायंगल है, या तो ट्रायंगल अगर गिवन ट्रायंगल है तो अपनी मर्जी से कोई भी हमने ट्रायंगल बना लिया, इसमें ना तुम्हें कुछ मेजर करना है किसी साइड को, बस सीधे बना लो ए बी सी। लेकिन अगर इन ट्रायंगल की साइड्स दे रखी हैं तो उन साइड्स की हेल्प से हम ट्रायंगल बनाएंगे। क्या होगा, तीन साइड दे रखी होंगी, तीन साइड में से कोई सी भी एक साइड नीचे ले लो, बाकी दो साइड बची, एक साइड के बराबर कंपास खोल के यहाँ पर आर्क लगाना, दूसरे के बराबर यहाँ पर आर्क लगाना, ठीक है। इस टाइप से हम बना सकते हैं। तो अगर कोई साइड्स नहीं दे रखी हैं तब तो हमारा ये हो गया, अपनी मर्जी से कैसा भी ट्रायंगल बना लें। लेकिन अगर साइड्स दे रखी हो तब हमें उसी टाइप से बनाना पड़ेगा। मान लो कोई ट्रायंगल है ए बी, ए बी दे दिया तुम्हें five centimetre, B C, B C तुम्हें दे दिया सिक्स सेंटीमीटर और ए सी तुम्हें दे दिया सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, इस टाइप से दे दिया। तो नीचे कोई सा भी ले लिया हमने, ए बी लाइन ले ली हमने, ए बी कितनी ले ली फाइव सेंटीमीटर। अब बी सी, बी सी कितना सिक्स, तो बी सी बी से बनेगी। सिक्स सेंटीमीटर प्रकार खोलोगे कैसे, प्रकार की नोक जीरो पे रखो स्केल पर और पेंसिल की नोक सिक्स तक ले जाओ, फिर प्रकार की नोक यहाँ रखेंगे और यहाँ से एक आर्क हम ऐसी लगा देंगे। अब ए सी दे रखा तो वो ए से बनेगा, सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर प्रकार खोलोगे, ए से एक और हम आर्क लगा देंगे, तो ये पॉइंट आ गया हमारा सी। तो अब इसको मिला दो, तो इस तरह से हमारा ट्रायंगल बन जाएगा। हो गया। अब कहता है इसके सिमिलर ट्रायंगल बनाओ और उस वो जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल का थ्री बाय फाइव होना चाहिए। तो रेशियो इस टाइप का आएगा जिसमें न्यूमरेटर स्मॉल और डिनोमिनेटर बिग, या इस टाइप का आएगा जिसमें न्यूमरेटर बिग और डिनोमिनेटर स्मॉल। या तो थ्री बाई फाइव या फाइव बाई थ्री इस टाइप से आएंगे। दो ही हमारे पास ये फ्रैक्शन दो ही टाइप के होते हैं, एक तो ये प्रॉपर और ये इम्प्रॉपर, जिसमें न्यूमरेटर स्मॉल और ये डिनोमिनेटर बड़ा, ये क्या होता है प्रॉपर, जिसमें न्यूमरेटर बड़ा और डिनोमिनेटर स्मॉल वो होता है इम्प्रॉपर। तो इन दोनों में से ही कोई ना कोई एक आएगा रेशियो, दोनों का मेथड सेम ही है करने का। अब हम क्या करेंगे, जो बेस है, बेस पर हम एक एक्यूट एंगल बना लेंगे अपनी मर्जी से। सबसे आसान हमारा सिक्सटी डिग्री का ही है, बना लिया जी, ठीक है, इसको एक्स मान लो। अब जैसे हमने वहां पर इक्वल पार्ट बनाए थे ना, ऐसे ही हम ए से अब इक्वल पार्ट बनाना शुरू करेंगे। कैसे पता चलेगा, मान लो हमें थ्री बाई फाइव वाला बनाना है, तो इसमें से और इसमें से ग्रेटर कौन सा है, फाइव, जो बड़ी वैल्यू है उतने ही हमें पार्ट करने हैं। तो ए से कुछ प्रकार खोल लो, पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, चौथा पार्ट और ये पांचवा पार्ट, ठीक है, ये बन गया हमारा इजीली। अब हम क्या करेंगे, जो भी डिनोमिनेटर दे रखा है, इसके बाद देखो पार्ट कितने करें, जो इन दोनों में बिगर वैल्यू है उतने तो पार्ट कर लिए। अब जो भी डिनोमिनेटर इसमें हमें दे रखा है उस डिनोमिनेटर को इस पॉइंट से हम मिला देंगे। कैसे भी मिला लो, डॉटेड से मिला लो चाहे, मिला लिया। हमेशा डिनोमिनेटर को ही मिलाएंगे, ये ध्यान रख लेना। पार्ट उतने करेंगे जो दोनों में बिगर है, और जो डिनोमिनेटर है डिनोमिनेटर को हम उससे मिला देंगे। डिनोमिनेटर फाइव था तो फिफ्थ पार्ट को मिला दिया, यहाँ डिनोमिनेटर थ्री होगा तो हम थर्ड पार्ट को मिलाएंगे। ध्यान रखना, इसी क्वेश्चन में बताऊंगा। अगर ये वाला रेशियो भी और ये, यानी ये रेशियो दे रखा है तब कैसे ट्रायंगल बनेगा, ये रेशियो दे रखा है तब कैसे बनेगा, दोनों मेथड सेम ही है। अब हम क्या करेंगे, हमने डिनोमिनेटर वाले को मिला दिया, न्यूमरेटर क्या है थ्री, तो थर्ड पार्ट कहाँ पर है ये। अब यहां से एक लाइन खींचेंगे इसके पैरेलल, तो इसके पैरेलल लाइन कैसे खींचोगे भाई, अब तुम्हें कैसे पता, बिल्कुल पैरेलल आज आसानी से तो हम खींच नहीं सकते। हम कैसे करेंगे, हम इस लाइन का इस लाइन का एंगल मेजर करेंगे और उसी एंगल को हम यहाँ पर बना देंगे। अब एंगल कैसे मेजर करें, कंपास की हेल्प से करना है, कभी डी की हेल्प से कर लो, डी यानी प्रोटेक्टर की हेल्प से नहीं करना है। तो कैसे, क्या तरीका है, देखो यहाँ पर <clears throat> कंपास की नोक रखोगे, थोड़ा सा कंपास खोल लो, मान लो कंपास तुमने यहाँ तक खोला और यहाँ से लेकर ऐसे एक हमने आर्क लगा दी। अब उतना ही कंपास खुले रहने देना, कहाँ पर रखना है, जो पार्ट हमें अब जहाँ से हमें पैरेलल लाइन खींचनी है। तो जितनी आर्क तुमने खोलकर यहाँ पर लगाई उतना ही खुला रहने देना, और एक आर्क अब यहाँ से हम ऐसे लगा दें, लग गई सेम उसी स्टाइल से। अब कंपास की नोक यहाँ रखो और पेंसिल की नोक यहाँ तक लाओ। कंपास की नोक कहाँ पर, यहाँ पर, और पेंसिल की नोक यहाँ तक लाएंगे तो नप गया एंगल। कितना एंगल है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब उतना ही कंपास खुला रहने देंगे, यहाँ पर, पर कंपास की नोक रखेंगे और एक ये हम इस टाइप से आ गया। तो देखो जितना एंगल ये है उतना ही एंगल अब हमारे पास आ गया।
एक ये पॉइंट पता चल गया, एक ये पॉइंट। अब हम इसको अगर मिलाएंगे ना ऐसे, तो ये अपने आप ही यहाँ पर काटेगा और यही हमारा पॉइंट आएगा बी डैश, क्योंकि बी था तो बी डैश आ गया, ठीक है। लेकिन अभी हमारा ट्रायंगल नहीं बना, हमें इस, इस ट्रायंगल के सिमिलर ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है, बिल्कुल इसके जैसा, लेकिन वो इसकी बजाय थ्री बाय फिफ्थ होगा। अब क्या करें भाई, ये तो पैरेलल लाइन आ गई, ठीक है। अब जैसे हमने इधर से इस लाइन के पैरेलल लाइन खींची है, अब यहाँ से इस पॉइंट से इस वाली लाइन यानी बी सी, बी सी के पैरेलल लाइन खींचेंगे। अब इसके पैरेलल नहीं खींच सकती, इसके पैरेलल खींच सकती है, लेकिन इसके पैरेलल नहीं खींचेंगे, हम बी से खींच, क्योंकि हमने इसके नियर आ रहे हैं तो इधर से पैरेलल एक हम खींचेंगे। तो कैसे, जैसे यहाँ पर कम <clears throat> प्रकार आप, प्रकार की हेल्प से आपने ये वाला एंगल नापा था, ऐसे ये वाला एंगल नापेंगे। अब प्रकार की नोक यहाँ रखो, एक आर्क ऐसे लगा दो, ठीक है, उतना ही खुला रहने दोनों प्रकार के, एक आर्क यहाँ पर ऐसे लगा दो। अब प्रकार से प्रकार की नोक यहाँ रखी और ये एंगल हमने मीजर कर लिया, पेंसिल वहाँ तक ले जाके, उतना ही खुले रहने दोनों, प्रकार की नोक यहाँ पर रखेंगे और एक ऐसे हम आर्क लगा देंगे, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बिल्कुल इक्वल हो जाएगा। बस इस पॉइंट को बी से मिलाते हुए लाइन खींच दो, ये जो पॉइंट आ गया ये सी डैश, तो आ गया हमारा required triangle A B dash C dash, जो बड़े वाले ट्रायंगल का थ्री बाय फिफ्थ है। अब थ्री बाय फिफ्थ है, न्यूमरेटर छोटा डिनोमिनेटर बड़ा, तो जाहिर सी बात है जो हमें गिवन ट्रायंगल उससे छोटा ही ट्रायंगल हमारा बनेगा जो भी हमें रिक्वायर्ड है। अब ये वाला इससे बनाएं, अब क्योंकि गिवन ट्रायंगल से ये रेशियो बड़ा है, क्यों? क्योंकि न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है, तो जाहिर सी बात है जो हमारा रिक्वायर्ड ट्रायंगल है वो गिवन ट्रायंगल से बड़ा बनेगा। इसमें गिवन ट्रायंगल से देखो छोटा बना है, इसमें गिवन ट्रायंगल से बड़ा बनेगा। देखो सेम इसी टाइप से करेंगे, इन चीज़ों को मिटा देता हूं मैं जो जिसकी अब जरूरत नहीं है मैं। देखो यहाँ तक तो काम बिल्कुल सेम, ठीक है, यहाँ तक हमने जो करा था ट्रायंगल बना लिया था और हमने नीचे वाले के पार्ट फाइव कर दिए। फाइव क्यों करें? क्योंकि इसमें भी बिगर फाइव है, इसमें भी बिगर फाइव है। यहाँ से आगे अभी भी सेम रहेगा। हमने क्या करा था, डिनोमिनेटर को बी से मिला लिया था, यहाँ भी डिनोमिनेटर को बी से मिलाएंगे, यहाँ तक बिल्कुल सेम। डिनोमिनेटर को बी से मिलाओ तो डिनोमिनेटर क्या है यहाँ पे थ्री, यानी जो थर्ड पार्ट है ये वाला, इसको बी से मिलाएंगे अब हम। तब भी हमने ऐसे ही करा था, वहाँ पे फाइव था तो फाइव को मिलाया था, और जो न्यूमरेटर था न्यूमरेटर से लाइन पैरेलल खींची थी। अब न्यूमरेटर यहाँ पर क्या फाइव, यानी न्यूमरेटर यहाँ पर ये हो गया। अब यहाँ से लाइन किसके पैरेलल, इसके पैरेलल खींचेंगे। वही प्रकार की नोक यहाँ रखो, एक आर्क लगा दी, ऐसी प्रकार की नोक यहाँ रखो, एक आर्क लगा दी। यहाँ पर प्रकार की नोक रखो और पेंसिल यहाँ तक लाओ, खोलो, ठीक है, ये नप गया। अब यहाँ से ऐसे ही हम ऐसे नाप, तो अब यहाँ से एक पैरेलल लाइन आएगी, जो इसको आगे बढ़ाने पर कट करेगी। ठीक है, ये यहाँ पर कट कर, अब बी डैश यहाँ पर इधर आया, वहाँ बी डैश कहाँ आया था, अंदर, क्योंकि उससे छोटा ट्रायंगल बनना था। क्यों? क्योंकि जो रेशियो दे रखा है वो छोटा दे रखा है। अब रेशियो हमारा बिगर है क्योंकि न्यूमरेटर बिगर हो गया। वही काम जो अब बी से फिर हमने इस पैरेलल खींची थी बी सी के, अब यहाँ से बी डैश से इसके पैरेलल खींचेंगे हम। तो कैसे, प्रकार की नोक यहाँ रखी, ये आर्क लगा दी, ऐसी प्रकार की नोक रखी, ये आर्क लगा दी, यहाँ से ये एंगल नापा, यहाँ से एंगल नाप के ये लगाया। अब ये लाइन हमारी ऐसे जाएगी और ये आगे बढ़ के इसको मिलेगी, तो यहाँ पर हमारा सी डैश आ जाएगा। तो देखो अब ट्रायंगल बड़ा बन गया गिवन ट्रायंगल से, क्यों? क्योंकि न्यूमरेटर बड़ा है। अगर न्यूमरेटर छोटा हो तो गिवन ट्रायंगल से छोटा बनेगा। तो इस टाइप से हमारे ये जो Construction दे रखी है 11.1 में ये कंप्लीट होती है। आइए अब एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन देखते हैं, अगर इनसे अलग हैं तो। देखो तीन प्रकार की हमने Construction सीखी है। एक तो लाइन सेगमेंट को डिवाइड करना, जो कि पहला क्वेश्चन है। 7.6 सेंटीमीटर की लाइन सेगमेंट दे रखी है, उसको फाइव रेशियो एट में हमें डिवाइड करना है। तो 7.6 ड्रॉ कर लेंगे और दोनों तरफ एक्यूट एंगल बनाएंगे। तो रेशियो क्या, 5 और 8, तो 8 और 5 का सम क्या होगा 13, दोनों तरफ 13 13 पार्ट हम करेंगे। एक तरफ से 5 लेंगे, इस साइड से 5 और नीचे से 8, उनको मिला देंगे। ठीक है, आगे कहता है कंस्ट्रक्ट एक ट्रायंगल, एक ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करो, 4 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, तीनों साइड दे रखी है, मैंने बता दिया था। और फिर उसका सिमिलर ट्रायंगल हमें कंस्ट्रक्ट करना है जिसका टू बाय थ्री रेशियो हमें गिवन है। सिंपल। ऐसे ही थर्ड है सेवन बाय फाइव, पहले में टू बाय थ्री था न्यूमरेटर स्मॉल, थर्ड वाले में न्यूमरेटर बिग है सेवन बाय फाइव। फोर्थ वाला भी ऐसा ही है, कहता है आइसोस्केल्स ट्रायंगल बनाना है जिसका बेस 8 है और एल्टीट्यूड 4 है। ठीक है, एल्टीट्यूड क्या है 4 सेंटीमीटर। तो इसमें ट्रायंगल बनाना देख लो बस कैसे बनाओगे। कौन सा क्वेश्चन है, 4, बेस हमने ले लिया ए बी 8 सेंटीमीटर, और आइसोस्केल ट्रायंगल का जो एल्टीट्यूड होता है ना वो बिल्कुल इसको मिड पॉइंट पर कट करके जाता है। तो हम इसके अब क्या करेंगे, इसका लाइन बाइसेक्टर खींचेंगे। तो कैसे, आधे से ज़्यादा एक ऊपर आर्क, एक नीचे, आधे ज़्यादा एक इधर, तो ये आ गया हमारा एल्टीट्यूड। ठीक है, अब ये एल्टीट्यूड, एल्टीट्यूड की लेंथ दे रखी है 4 सेंटीमीटर, तो कंपास की नोक यहाँ रखो, 4 सेंटीमीटर पर एक आर्क लगा लो, ये सी पॉइंट आ जाएगा। तो ये तो बन गया हमारा आइसोस्केल्स ट्रायंगल। अब इसके सिमिलर ट्रायंगल बनाना है जिसका रेशियो 1 ये दे रखा है, यानी थ्री बाय टू दे रखा है। वही एक एक्यूट एंगल बनाएंगे नीचे, 3 और 2 में से बिगर क्या है 3, तो 1 2 3 पार्ट, ठीक है। अब डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर कितना है टू, डिनोमिनेटर नहीं इनको मिलाएंगे, फिर इसके पैरेलल लाइन यहाँ से बनाएंगे, बाहर बनेगी, तो हमारे पास ट्रायंगल बन जाएगा, जो, जो थर्ड वाला मैंने Constructions समझाई थी उसके जैसा। बस अब सब में ट्रायंगल बनाने बनाने <clears throat> triangle को बनाने की अलग अलग चीज़ें दे रखी हैं। जैसे यहाँ पे इस टाइप से दे रखा था कि ये कैसा आइसोस्केल ट्रायंगल। नेक्स्ट है ए बी सी ट्रायंगल बनाना है जिसमें साइड बी सी दे रखी है, ए बी दे रखी है और बी एंगल हमें दे रखा है ए बी सी। तो उसमें हम क्या करेंगे, ए बी ले लिया फाइव सेंटीमीटर, एंगल ए बी सी ये सिक्सटी डिग्री बना लेना, और बी सी, बी सी दे रखा सिक्स, तो ये हमने एक लाइन खींच दी ऐसे। अब बी से सिक्स करेंगे, एक आर्क लगाएंगे, जो भी आएगा तो ट्रायंगल बन गया। बस बाद में इसको थ्री रेशियो फोर इसके सिमिलर ट्रायंगल हमें बनाना है। ऐसे ही नेक्स्ट है, नेक्स्ट में साइड दे दी बी सी, बी वाला एंगल दे दिया और ए वाला एंगल दे दिया। तो देखो बी सी दे, बी सी दे दी तुम्हें, एंगल बी दे रखा है और एंगल ए दे रखा है। हमें ये वाला एंगल पता है, ये नहीं पता, तो तीसरा एंगल निकाल लेंगे ना कैसे करके, ये वन एट्टी होता है, तो ये एंगल तुम्हें पता है, एंगल पता है, सी एंगल निकल जाएगा, तो ये वाला एंगल तुम्हें पता है बन जाएगा। ऐसे ही सी वाला एंगल तुम्हारा निकल जाएगा, ये बन जाएगा, दोनों को मिला दो और तुम्हारे पास वैल्यूज आ जाएंगी। अगर एंगल ऐसे दे रखे हैं जो डायरेक्ट कंपास से बन सकते हैं तो उससे बना लो, अदरवाइज प्रोटेक्टर से हम बना लेंगे। और फिर जो ट्रायंगल बन के आएगा उसको फोर रेशियो थ्री डिवाइड करके सिमिलर ट्रायंगल हमें बनाना है। सबसे लास्ट कहता है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है हमको। राइट एंगल ट्रायंगल में हमें पता है नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। कहता है उसकी दो साइड्स दे रखी हैं, हाइपोटेन्यूज नहीं दे रखा, फोर और सिक्स, तो हमने बेस ले लिया ए बी फोर, यहाँ पर राइट एंगल कंस्ट्रक्ट कर दो, इसकी लेंथ कितनी दे रखी है थ्री, चलो जी बन गया राइट एंगल ट्रायंगल। अब इसको फाइव रेशियो थ्री में, फाइव अपॉन थ्री में डिवाइड करना है। आगे तरीका वही, नीचे एक्यूट एंगल बनाओ वन टू थ्री फोर फाइव, क्योंकि फाइव थ्री दे रखा है, फाइव वाले फाइव फाइव थ्री वाला मैंने तुम्हें समझा रखा है, उसी टाइप से इसको करके तुम्हें अपनी कॉपी पर बनाना है। लेकिन साथ के साथ वीडियो देखो, वीडियो के साथ साथ इन क्वेश्चंस को करो। या तो इस तरह का एक क्वेश्चन आता है इन दोनों में से, यानी या तो फाइव बाई, या तो ये <clears throat> कोई सा भी रेशियो हो जाएगा, न्यूमरेटर जिसमें बिग होगा डिनोमिनेटर स्मॉल होगा, या न्यूमरेटर स्मॉल होगा डिनोमिनेटर बिग होगा। मेथड दोनों का सेम ही है, बस अगर ये वैल्यू है तो इससे बड़ा ट्रायंगल बनेगा, अगर न्यूमरेटर बड़ा है न्यूमरेटर छोटा है तो जो हमारा गिवन ट्रायंगल है उससे छोटा बनेगा। और ट्रायंगल बनाने के अलग-अलग उसमें मेथड दे रखे हैं, ये हम सबने छोटी क्लासों में सीखे हुए हैं कि ट्रायंगल को किस किस टाइप से बना सकते हैं। हमें अगर कभी तीनों साइड दे रखी हैं, कभी आइसोस्केल ट्रायंगल है, एल्टीट्यूड और बेस दे दिया, यहाँ राइट एंगल ट्रायंगल दे दिया कि हाइपोटेन्यूज के अलावा दोनों दे दी, एक बेस दे रखा था, दो एंगल दे रखे थे, कोई भी हमें दे रखा होता है उसकी हेल्प से हमें ट्रायंगल बनाना है। फिर उस ट्रायंगल को सिमिलर हमें एक और ट्रायंगल बनाना है जिसका रेशियो या तो न्यूमरेटर लेस देन डिनोमिनेटर होगा या न्यूमरेटर ग्रेटर देन डिनोमिनेटर होगा। और ये 3 या 4 नंबर में क्वेश्चन आता है, आसान क्वेश्चन है, बस प्रैक्टिस मांगता है। एक बार तुम्हें बनाना आ गया अपने आप तो ये फ्री के नंबर है। फिर इसके साथ हमें इसकी Construction लिखनी है, जैसे जैसे तुम बनाते गए हो वैसे वैसे Construction लिख दो। अब तुम्हें एक पॉइंट की बात बताता हूँ, अगर तुम्हारा फिगर बिल्कुल सही बना हुआ है, टीचर बिल्कुल देखते ही पहचान लेता है कि तुम्हारे फिगर में कोई कमी नहीं है। अगर फिगर में कोई कमी नहीं है तो Construction कोई भी टीचर नहीं पढ़ता है। फिगर में कमी है फिर Construction भी पढ़ी जाती है, फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको नंबर दिए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज जो जो Construction हमने सीखी है 11.1 की, ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी। बस आपको इतना ही करना है, इनको कॉपी पर प्रकार, पेंसिल, ज्योमेट्री बॉक्स, इनकी हेल्प से बनाकर देखना है। जब तक अपने हाथ से नहीं बनाओगे, कितनी भी बार समझ लो, आपको परफेक्शन नहीं आएगी। तो हमारे वीडियो को अब लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।